नमस्कार, ये चने की दाल है। यह खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ पचने में भारी होती है। इसे इस कारण लोग कभी कभार ही बनाकर खाते हैं। यहाँ इस दाल को सुपाच्य बनाने का अलग तरीका बताएँगे। यह एक कटोरी साफ की हुई दाल लेंगे इसके लिए और इसे अच्छी तरह धो लें। अब एक बर्तन में करीब पौना या एक चम्मच अजवाइन डालें और तीन कटोरी गर्म पानी इसमें इस तरह से डाल देंगे और इसे 15-20 मिनट के लिए फूलने रख दें। और इसके बाद ये देखेंगे कि रंग के साथ साथ अजवाइन के गुण भी इस पानी में आ जाएँगे इसके बाद। अब इस पानी में चने की दाल को फुलाना है। अब धुली हुई दाल इस पानी में डाल देंगे और इसे एक या दो घंटे के लिए फूलने के लिए रख दें। इसके बाद पाँच कली लहसुन और एक इंच का टुकड़ा अदरक का कद्दूकस करके या कूट कर रख देंगे। अब चने की ये दाल अजवाइन के पानी में फूल गई है। इसे कुकर में इस तरह से डालेंगे और इसके बाद जो पानी और अजवाइन बर्तन में बचती है उसे अलग कर देंगे। और अब इसमें ये कुटी हुई लहसुन और अदरक डाल देंगे। इन्हें तलना नहीं है। इसके बाद इसमें तीन चार कटोरी पानी डालेंगे। पानी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच नमक डालेंगे इसमें। और अब वन फोर्थ चम्मच या एक चुटकी अजवाइन फिर से डाल देंगे और इसे उबलने यानी पकने के लिए रख देंगे। तब तक दो प्याज और तीन टमाटर इस तरह से काट लें और इन्हें अलग अलग मिक्सी मिक्सी से पीस लें। अगर मिक्सी से ना पीस सकें तो कद्दूकस कर सकते हैं। और ये प्याज और टमाटर पीस लिए हैं। अब दाल पक गई है। इसे करचुल से या चम्मच से इस तरह मसल कर गाढ़ी कर लें।
इस तरह से। और अब कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच मनपसंद तेल डालें। तेल गरम होने पर इसमें थोड़ी हींग डाल देंगे और फिर पौना या एक चम्मच जीरा डाल दें और चार पांच पत्ते करी पत्ता के इस तरह से काट कर डाल देंगे। तड़कने पर इसमें पिसा हुआ प्याज डाल दें और इसे इस तेल में ब्राउन होने तक पकाना है या भूनना है। अब भूनने के बाद इसमें डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर और पौना चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर इन्हें भी भून लें। और इसके बाद इसमें डालेंगे पिसे हुए टमाटर और इन्हें भी प्याज के मिश्रण के साथ भून लें। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला और एक चुटकी मेथी दाना पाउडर भुना हुआ। और अब इसे मिश्रण को पकी हुई दाल में डालेंगे और चलाएंगे। इस तरह से इसमें मिला दें और चला दें। इसे करीब पाँच मिनट और उबालना है। अब ये दाल एक तरह से बन चुकी है। और फिर इसके बाद इसमें थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। चाहे तो हरी मिर्च भी काट कर डाल सकते हैं। इस तरह की स्वादिष्ट दाल एक बार ज़रूर बनाकर अपने भोजन में शामिल करें। धन्यवाद। नमस्कार।